Hello everyone, welcome back to my channel kids learning fun. आज हम डिस्कस करने वाले हैं class first of Hindi worksheet. So video को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूं कि अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और आपको मेरी वीडियोस देखने के बाद हेल्पफुल लग रही हैं और वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा and channel kids learning fun को सब्सक्राइब। क्लास फर्स्ट से रिलेटेड सभी सिलेबस और सभी वर्कशीट्स को चेक करने के लिए चैनल पे विजिट करके प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर के आप क्लास फर्स्ट को सिलेक्ट कीजिए तो वहां पे आपको हेल्पफुल वीडियोस एंड सिलेबस मिल जाएंगे। सो, यहाँ पे हम देख लेते हैं हमने फर्स्ट क्वेश्चन क्या लिया है। इन वर्कशीट्स की हेल्प से आप अपने समर वेकेशन में क्लास फर्स्ट की हिंदी की प्रिपरेशन घर पे कर सकते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन हम लोगों ने लिया है, नीचे दिए गए अक्षरों का प्रयोग करते हुए। यहाँ पे हमें कुछ अक्षर दिए गए हैं, सो इनका प्रयोग करते हुए दो, तीन और चार अक्षरों के शब्द बनाओ। सो, इन अक्षरों का प्रयोग करना है और हमें दो अक्षर के, तीन अक्षर के और चार अक्षरों के शब्द यहाँ पे बनाने हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे दो अक्षर वाले शब्द। तो यहाँ पे लिखा है दो अक्षर, तो चलिए देखते हैं हमारे कौन कौन से बनेंगे। अ, ब, अब, क, ब, कब, ह, ल, हल। अब हम बनाएंगे हमारे तीन अक्षर वाले शब्द। तो तीन अक्षर वाले शब्द बनेंगे हमारे म, है, ल, महल। फिर बनाएंगे हम लोग ब, त, ख, बतख। इसके बाद हम देखते हैं हमारे क्या अक्षर बनेगा, कलम। तो ये हमने बना लिए हमारे तीन अक्षर वाले शब्द। अब हम बनाएंगे हमारे चार अक्षर वाले शब्द। तो चलिए देखते हैं, अ, ज, ग, र, अजगर। श, ल, ग, म, शलगम। ज, ग, म, ग, जगमग। तो यहाँ पे हमने हमारे दो अक्षर वाले, तीन अक्षर वाले और चार अक्षर वाले शब्द जो हैं वो इन अक्षरों की हेल्प से मिलकर बना लिए हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, नीचे दिए शब्दों के विलोम शब्द लिखो। विलोम शब्द का मतलब होता है उनके अपोजिट शब्द, यानी कि उल्टे शब्द। तो यहाँ हम पहले देखेंगे कि क्या लिखा है, फिर उसके विलोम शब्द को हमें यहाँ पे लिखना है। पहले नंबर पे हमें दिया गया है मोटा। मोटा का विलोम शब्द होगा पतला। काला, काला का विलोम शब्द होगा सफेद। दिन, दिन का विलोम शब्द होगा रात। ऊपर, ऊपर का विलोम शब्द होगा नीचे। इसके बाद है ठंडा, ठंडा का विलोम शब्द होगा गरम। आधा, पूरा। हंसना, रोना।
सूखा, गीला। तो यहाँ पे हमने हमारे जो भी शब्द दिए गए थे उनके विलोम शब्दों को लिख लिया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे मिलान करो। तो यहाँ पे हमें कुछ चित्र बना के दिए गए हैं और बीच में उनका नाम लिखा है। तो हमें पहले इनको पढ़ना है शब्दों को और फिर जो भी हमारे यहाँ पे चित्रों से मिलान होगा उसको हमें मिलाना है। तो पहले नंबर पे हमें दिया गया है फ। फ में बड़े ऊ की मात्रा फू ल, फूल। तो फूल है बच्चों यहाँ पे। माला, माला कहाँ है? इस तरफ है लेफ्ट साइड में। मेज, मेज होता है टेबल, तो मेज है यहाँ पे। पतंग, पतंग है ऊपर। आम, बैग, बैग है हमारा सबसे। तो यहाँ पे हमने हमारे चित्रों के साथ शब्दों का मिलान कर लिया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है एक वचन को बहुवचन से मिलाओ। एक वचन होता है सिंगुलर और बहुवचन होता है प्लूरल। तो यहाँ पे एक वचन दिए गए हैं और यहाँ पे दिए गए हैं बहुवचन। तो एक वचन से हमें बहुवचन को मिलान करना है। तो सबसे पहले नंबर पे हमें दिया गया है लड़का, लड़का, और लड़के का बहुवचन होगा लड़के। पुस्तक, पुस्तकें। कलम, कलमें। चूहा, चूहे। पौधा, पौधे। आंख, आंखें। माला, मालाएं। तो ये हमने हमारे एक वचन जो शब्द थे उनको बहुवचन से मिलान किया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अक्षर सही क्रम में रखकर शब्द बनाओ। तो यहाँ पे हमें अक्षरों को आगे पीछे करके लिखा गया है, जैसे हमारे जंबल लेटर्स होते हैं, तो इनको हमें देखना है और सही क्रम में यहाँ पे लिखना है। तो ये लिखा है द अ कर, अ द कर, अदरक। ल क श, कलश, कलश। इसकी प्रैक्टिस कराने से आपकी वोकेबलरी भी स्ट्रांग होगी और उनको नए नए शब्दों का भी ज्ञान होगा। र श त ब, शरबत। ह म ल, महल। ली ई म, इमली। की लौ, लौकी। इसमें ये ऊपर वाली मात्रा नहीं आएगी इमली में। सो, इस क्वेश्चन को हम दोबारा देख लेते हैं क्योंकि ये रिकॉर्ड नहीं हुआ है। अक्षरों को जोड़कर शब्द बनाओ। तो यहाँ पे हमें अक्षर दिए गए थे, तो लिखा है म ट र, इसको पूरा लिखेंगे तो बनेगा मटर। प न घ ट, पनघट।
तितली तितली, शेरनी शेरनी, पढ़ाई पढ़ाई, ब आधा च पूरा चा आका डंडा बच्चा। यहाँ पे हमें जो भी अक्षर दिए गए थे उनको जोड़ के हमने हमारे शब्दों को बनाया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन अक्षर वाले शब्दों पर गोला करें। तो यहाँ पे हमें कुछ शब्द बना के दिए गए हैं जिसमें भी तीन अक्षर वाले शब्द हैं उसको हमें गोला करना है। तो उसके लिए पहले हमें इनको पढ़ना होगा। र जा ई रजाई, तो ये हमारे तीन अक्षर वाला शब्द है। पढ़ाई पढ़ाई, ये भी हमारा तीन अक्षर वाला शब्द है। नमक नमक, इसमें भी तीन अक्षर हैं, एक दो तीन। काला, ये दो अक्षर वाले शब्द हैं। रब रब, ये भी दो अक्षर वाले शब्द हैं। महल महल, डगर डगर, पनघट पनघट, ये चार अक्षर वाला शब्द है। अजगर अजगर, ये भी चार अक्षर वाला शब्द है। चख चख, दो अक्षर वाला शब्द है। न ल नल और ह ल हल, ये सभी जो है हमारे दो अक्षर वाले शब्द हैं। तो जो भी हमारे तीन अक्षर वाले शब्द थे उनको हमने पढ़ करके गोला करना था, तो वो हमने किया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही जोड़े बनाओ, यानी कि हमें इनको मैच करना है। तो पहले नंबर पे हमें दिया गया है राजा, तो राजा का किसके साथ जोड़ा बनेगा? पुत्री, बच्ची, हथनी, भाई, रानी। तो राजा का जोड़ा बनेगा रानी। बहन, बहन का जोड़ा बनेगा भाई। पिता, माता, शेरनी, शेर, हाथी, हथिनी, पुत्र, पुत्री, बच्चा, बच्ची। सो, आज हम लोगों ने डिस्कस किया है class first of Hindi worksheet. अगर ये वर्कशीट आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा एंड चैनल kids learningfun को सब्सक्राइब। Thank you.